अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट zoya qazi और आप देख रहे हैं Alsaudia Tibbi Foundation के प्लेटफॉर्म से मुझे। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि Alsaudia Tibbi Foundation के रिसर्च स्कॉलर हकीम सैफुल्लाह सिखो साहब, जिन्होंने 60 प्लस बुक्स लिखी हैं, जिसमें कमोबेश 55 बुक्स जिनसी तालीमात से रिलेटेड हैं। जिन लोगों को जिनसी मसाइल हैं वो इन बुक का मुतालिया करके अपने घर में बैठे बिठाए अपनी प्रॉब्लम से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसमें नायाब नुस्खे दर्ज किए गए हैं, जिसमें जिसको जो भी जिनसी बीमारी है वो उस बीमारी से रिलेटेड उस नुस्खे को निकाल कर घर पर तैयार कर सकता है और आराम से इस्तेमाल कर सकता है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को डॉक्टर के पास जाने में दिक्कत महसूस होती है, वो शर्म महसूस करते हैं तो नहीं जा सकते। इसलिए इन किताबों में जो नायाब नुस्खे लिखे गए हैं वो आपकी भरपूर रहनुमाई करते हैं। अब ये बुक्स कहाँ से मिलेंगी? ये हर बड़े सिटी से, बड़े बुक स्टॉल से इजीली मिल जाएगी। हाँ, अगर किसी को नहीं मिलती तो वो लाहौर उर्दू बाज़ार से इजीली परचेज़ कर सकता है। इनके हिसाब से ये नुस्खे नहीं बनते या जड़ी बूटियाँ आपको नहीं मिलती, इसमें जो हर्बल प्रोडक्ट्स हैं वो नहीं मिलती, तो फिर आप क्या करेंगे? फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप कांटेक्ट करेंगे हमारे हुक्मा हज़रात के साथ और हमारे हुक्मा हज़रात को अपना प्रॉब्लम बताएंगे और वो हुक्मा हज़रात आपको आपकी प्रॉब्लम से रिलेटेड मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे Alsaudia Tibbi Foundation की। वो आप उसको ईज़िली अपने घर पर डिलीवर करवा सकते हैं। याद रखिएगा कि Alsaudia Tibbi Foundation का लेबल लगाकर बहुत सारे जाली लोग बैठे हुए हैं अपनी दवाइयाँ बेचने के लिए, लेकिन इनसे बचने के लिए हमने स्क्रीन पर जो नंबर दिए हैं आपने सिर्फ इन पर कांटेक्ट करना है, जो कि हमारे व्हाट्सएप नंबर्स भी हैं। अपने आपने जो मेडिसिन मंगवानी है यहाँ पर एक मैसेज कर दें, अपने घर का एड्रेस बता दें, आपको मेडिसिन डिलीवर हो जाएगी। आ जाते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। पारिस ख़ातून की क्या निशानी है? मतलब कि कहा जाता है कि ख़वातीन जिनसी हवाले से बहुत ही ज़्यादा शहवत पसंद होती हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ख़ातून कम से कम तीन से चार महीने तक सब्र कर सकती है अपनी जिनसी मुबाशरत के हवाले से, लेकिन मर्द दो से तीन दिन तक सब्र कर सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। अच्छा, अब कहा यह जाता है कि औरत के हवाले से कहा जाता है कि जी औरत को शहवत ज़्यादा आती है, इसलिए वो एक से ज़्यादा मर्दों के साथ ताल्लुक़ रखने में इंटरेस्टेड होती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। आपको मैं बताती चलूँ कि कुछ लोग, सारे वो कहते हैं ना मछलियाँ तालाब की गंदी नहीं होती, और कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो भटक जाती हैं राह से, वो भी ऐसी ख़वातीन जिनको उनके जिनसी तकाज़े जिनके पूरे नहीं होते वो राह से भटकती हैं। आपको बताते चलूँ कि जो ख़वातीन बहुत हाई स्टैंडर्ड फैमिली से बिलोंग करती हैं या बहुत ही हाई फाई फैमिली में उनकी शादियां होती हैं, उनको भी और जो एक झोंपड़ी में रहती हैं उनको भी जो नीड होती है, उनको जो जिनसी नीड होती है वो एक जैसी होती है। अगर तो उनके खावंद जिनसी लिहाज से उन्हें मुतमिन कर सकते हैं तो वो उनके साथ बहुत खुश रहती हैं, चाहे वो झोंपड़ी है या वो महल है। अगर वो उनके जिनसी तकाज़े पूरे नहीं कर सकते तो वो महल में भी उनके साथ खुश नहीं होती। वो महल को भी ठोकर मारती हैं, गाड़ी को, पैसे को, बंगले को ठोकर मार कर वापस चली जाती हैं। या फिर कुछ ख़वातीन खामोशी से सारी ज़िंदगी गुजारा करती रहती हैं। ऐसी ख़वातीन अपने ही दिल में अपने जज्बात को लेकर कब्र में उतर जाती हैं। लेकिन कुछ ख़वातीन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चला लेती हैं, जिससे खावंद को आ, मतलब वो पता नहीं लगने देती खावंद की पीठ पीछे वो क्या करती हैं, सिर्फ़ और सिर्फ अपने जिनसी तकाज़े पूरे करने के लिए। लेकिन चूँकि हर ख़वातीन ऐसी नहीं होती, कुछ को डिस्कस किया गया है इसमें। और इसके साथ साथ आपको बता दूं कि जो ख़वातीन सेक्सुअल एक्टिव होती हैं, मतलब जिनको जिनसी शहवत ज़्यादा आती है, उनके लिए ज़रूरी ये होता है कि उनके जिनसी तकाज़े हर वक्त पूरे ना किए जाएं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ, क्योंकि बहुत सारी जो वुमेंस होती हैं वो सेक्स एडिक्ट हो जाती हैं, इसकी वजह से वो जगह जगह अपने रिलेशंस बना लेती हैं। उन रिलेशंस की वजह से उनका घर भी ख़राब होता है, उनके मतलब ससुराल वालों में भी उनकी इज़्ज़त नहीं रहती, अगर वो अपने मायके जाती हैं वहाँ भी उनकी इज़्ज़त ख़राब होती है। लेकिन एट the end क्या होता है कि वो गलत राह रवी का शिकार हो जाती हैं। तो ऐसी ख़वातीन के लिए सिर्फ ये है कि उनकी उतनी ही नीड पूरी की जाए जितनी ज़रूरत है। अब ऐसा भी नहीं है कि अगर उसको भूख चार रोटी की है तो आप उसको हाफ़ रोटी या एक रोटी दे के कहें कि जी बस आपका गुजारा हो गया, ऐसा भी नहीं होता। अच्छा, जो ख़वातीन ख़ुद को साफ़ सुथरा रखती हैं और हमेशा कोशिश करती हैं कि वो अपने शौहर के साथ टाइम स्पेंड करें, तो ऐसी ख़वातीन का ख़याल रखा करें, क्योंकि वो एक तो सफाई में बहुत दिलचस्पी लेती हैं और उनकी कोशिश ये होती है कि जो उनका लाइफ पार्टनर है वो भी साफ़ सुथरा रहे, यानी कि उसके जिस्म से स्मेल ना आ रही हो, उनके मुंह से बदबू ना आती हो, या किसी भी किस्म की उनके जिस्म से उठने वाली नागवार स्मेल का उनको सामना ना करना पड़े। दूसरी चीज़ कि उनके जो लाइफ पार्टनर हैं वो उनको भरपूर जिनसी लुत्फ़ दे सकें। इन दो चीज़ों का अगर आप ख़याल रखते हैं तो आपकी बीवियाँ आपके साथ सारी उम्र एक झोंपड़ी में भी खुश रह सकती हैं। अगर आपका इसमें से किसी किस्म का भी कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि हमें एक आ, मेल आई कि जनाब मेरी वाइफ बहुत खूबसूरत हैं और ज़रूरत से ज़्यादा खूबसूरत हैं और मुझे समझ नहीं आती कि मैं इसको किस तरीके से हैंडल कर पा, कैसे हैंडल करूँ इसको, और मुझे बताएं कि काइंडली इनमें अगर इनको इनका कौन सा जिनसी हिस्सा है जिसको छूने से हिस्स पैदा होती है। तो भाई मेरे, मैं आपको बता दूं कि मैं नजूमी नहीं हूँ, वाइफ़ आपकी है, आपको पता होना चाहिए। हाँ, अगर जैसा कि आपने बताया कि आपकी वाइफ़ बहुत खूबसूरत हैं, उनके गाल पर डिम्पल पड़ते हैं, कद लंबा है, पतली हैं, तो आप उनके चेहरे में ज़्यादा दिलचस्पी लें। दूसरा उनका जो क्वेश्चन था कि जी उनके वालिद साहब हैं, उनको जोड़ों का दर्द है, तो जोड़ों के दर्द के लिए आपको बता दूं Alsaudia Tibbi Foundation का जोड़ दर्द कोर्स वो इस्तेमाल करवाएं, इंशाल्लाह एक माह के कोर्स से ही उनको फ़ायदा होगा। तीसरा उनका ये था कि उनकी जो फादर हैं उनके, उनकी मदर, उनको फालिज है, तो उनके लिए Alsaudia Tibbi Foundation का फालिज कोर्स वो इस्तेमाल करवाएं। रह गई बात आपकी, आपने लिखा कि मेरा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कि मुझे मर्दाना कमज़ोरी है जिसकी वजह से मैं अपनी वाइफ के साथ ठीक तरीके से टाइम स्पेंड नहीं कर पाता, तो भाई आप Alsaudia Tibbi Foundation का माजून गुल ज़ाफ़रान इस्तेमाल करें, जिससे आपको ये कमज़ोरी भी दूर हो जाएगी और आपके पट्ठे भी मज़बूत होंगे और आप में एक नई ताकत आएगी। लेकिन इसको इस्तेमाल करने का तरीका ऊपर बता दिया गया है, आपने इसको उसी तरीके से इस्तेमाल करना है जैसे कि ऊपर लिखा गया है, कम या ज़्यादा का इस्तेमाल नहीं करना आपने। Alsaudia Tibbi Foundation की जो प्रोडक्ट्स हैं आपको कहाँ से मिलेंगी वो मैं आपको बताती चलूँ। आपने अगर अपने घर पर डिलीवर करवानी है तो उसके लिए आपको व्हाट्सएप का नंबर मैं बता देती हूँ, zero three zero two two four seven zero eight four nine, ये है व्हाट्सएप नंबर जहाँ से आपको इजीली ये मिल सकता है। अच्छा, इसमें आपको ये आ, अगर आपने ख़ुद जाके लेनी है तो वो भी मैं एड्रेस लिखवा देती हूँ आपको। Alsaudia Tibbi Foundation, Chowk New Anarkali, Lahaari Gate, Lahore. इनका फ़ोन नंबर है zero three hundred four one six four six one two. ये उनका नंबर है कि अगर किसी को एड्रेस नहीं मिल रहा तो वो कॉल करके एड्रेस समझ सकते हैं कि लोहारी में उन्होंने कहाँ पर जाकर विज़िट करना है। अच्छा, तिबी बोर्ड से चेकअप के लिए आपने इस पते पर ही जाना है। जिनको ज़रूरत है कि हमें चेकअप करवाना है तो आप वहाँ हमारे हुक्मा हज़रात बैठे हुए हैं, आप Alsaudia Tibbi Foundation के इदारे में चले जाएं, वहाँ पे आपको वो आपका चेकअप भी करेंगे, आपको मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब करेंगे, आप बज़ाते ख़ुद ले सकते हैं। हाँ, जो आउट ऑफ सिटी हैं वो फ़ोन करके व्हाट्सएप पर या अपना मैसेज छोड़ सकते हैं, अपनी मतलूबा मेडिसन, अपना एड्रेस दे दें ताकि उनके घर पर उनकी मेडिसन पहुंच जाए। तो नाज़रीन, ये थी आज की बातें जो हम आपके साथ डिस्कस करना चाहते थे। उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी और आप इस पर अमल भी करेंगे। दुआओं में याद रखिएगा, लेकिन साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं। अल्लाह हाफ़िज़।